राजस्थान यूनिवर्सिटी के बीए और बीएससी के फाइनल और सेकेंड ईयर के रिजल्ट अभी बचे हुए हैं, तो ये रिजल्ट कब तक आने की संभावना है और अभी जो आगे क्या-क्या होने वाला है रिजल्ट से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट है, राजस्थान यूनिवर्सिटी के बीए और बीएससी के कुछ रिजल्ट्स बचे हुए हैं, वो कब तक आएंगे इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन से रिजल्ट अभी तक आ चुके हैं। तो रिजल्ट देखने के लिए आपको सिंपल जो प्रोसेस है वो फॉलो कर लेनी है। Result Uniraj dot A C dot in, देखिए result Uniraj dot A C dot in official website है, यहाँ पर आ जाना है आपको। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से रिजल्ट रिसेंटली आए हैं। यहाँ पर देखिए 3 जुलाई को लास्ट टाइम रिजल्ट घोषित किया गया है। तो अभी जो रिसेंट जो सबसे पहला जो रिजल्ट आएगा इनमें वो मैं बता देता हूं। देखिए यहाँ पर रिजल्ट रेगुलर जारी किए जा रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर देखिए अब जो बात है हमें बात करनी है जैसे यूजी के रिजल्ट्स की। यूजी में अभी हम देख रहे हैं कि साइंस, साइंस यूजी में हम साइंस के रिजल्ट पे चलते हैं और ये सेमेस्टर के रिजल्ट आए हुए हैं, सेमेस्टर के रिजल्ट्स आ चुके हैं। अब जो रिजल्ट आना है वो है बीए सेकंड ईयर का, बीएससी सेकंड ईयर का, BSc first, BSc final year का और बीए फाइनल ईयर का। तो ये रिजल्ट कब तक आ सकते हैं? देखिए जैसे रिसेंटली ये 7 दिन हो चुके हैं, 3-4 दिन हो चुके हैं, अभी कोई रिजल्ट घोषित नहीं किया गया है। तो अब जो रिजल्ट हैं, अब जो रिजल्ट हैं उनमें सबसे पहले आएगा बीएससी का, बीएससी का रिजल्ट आएगा बीएससी फाइनल ईयर का। तो बीएससी फाइनल ईयर का जो रिजल्ट है वो सबसे पहले जारी किया जाएगा। उसके बाद में बीए फाइनल ईयर का रिजल्ट सबसे पहले जारी किया जाएगा। तो ये है जो लेटेस्ट अपडेट। पहले बीएससी फाइनल ईयर आएगा, फिर बीए फाइनल ईयर आएगा। इस तरह से ये दोनों जो रिजल्ट हैं वो 10 तारीख से पहले पहले आ जाएंगे, मतलब 10 जुलाई। इसका मतलब ये है कि हम नेक्स्ट वीक, जो अगला जो वीक आ रहा है, इस वीक में ये दोनों जो पेंडिंग रिजल्ट हैं उनमें एक-एक रिजल्ट आपके सामने होंगे। तो ये थी अभी तक राजस्थान यूनिवर्सिटी के रिजल्ट से संबंधित लेटेस्ट अपडेट। मिलते हैं एक और अगले वीडियो में। रिजल्ट से रिलेटेड कोई आपकी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।